नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम ये लड़ाई, टीका लगवाने में ही है सबकी भलाई। 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाएँ। पंजीकरण के लिए www.cowin.gov.in अथवा self registration dot cowin dot gov dot in पर लॉगिन कर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी नंबर दर्ज करें और सत्यापित करें। फार्म के अनुसार विवरण भरें और स्वयं को पंजीकृत करें। टीकाकरण के उपरांत भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएँ। हमेशा मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह धोएँ, दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। अब पेश हैं आज के समाचार। कोविड 19 महामारी के अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं के लिए विशेष रूप से तैयार क्रैश कोर्स कार्यक्रम आरंभ करने के लिए मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य दो से तीन महीनों की अवधि में लगभग एक लाख अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करना है। ये प्रशिक्षण कार्यक्रम हिमाचल प्रदेश सहित देश के 26 राज्यों के 111 प्रशिक्षण केंद्रों में आयोजित किया जाएगा। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि कोविड योद्धाओं को home care support, basic care support, advance care support, emergency care support, sample collection support और मेडिकल इक्विपमेंट सपोर्ट जैसे छह कस्टमाइज्ड कार्यों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रशिक्षण में इस प्रकार के कार्य के लिए प्रशिक्षित लोगों के कौशल विकास के साथ उनमें नवीन कौशल का भी निर्माण होगा। उन्होंने आशा व्यक्त की कि प्रशिक्षण से स्वास्थ्य क्षेत्र के अग्रिम पंक्ति के कार्यबल को नई ऊर्जा मिलेगी और युवाओं को रोजगार के अवसर भी प्राप्त होंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ जैसे फ्रंटलाइन कार्यकर्ताओं तथा चिकित्सा व्यवसायियों जैसे आशा कार्यकर्ताओं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं ने मरीजों के उपचार के अतिरिक्त भारत में विश्व के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उन्होंने आशा व्यक्त की कि प्रदेश के फ्रंटलाइन कार्यकर्ता इस विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम से लाभान्वित होंगे और ये मरीजों को बेहतर उपचार भी सुनिश्चित करने में सहायक सिद्ध होगा। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज शिमला में मीडिया प्रतिनिधियों से बातचीत की। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के हाल ही में शिमला में आयोजित तीन दिवसीय सम्मेलन ने पार्टी को राज्य सरकार की उपलब्धियों पर विचार का अवसर प्रदान किया है। उन्होंने कहा कि इसके माध्यम से मंडी संसदीय क्षेत्र तथा फतेहपुर व जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्रों के लिए होने वाले उपचुनावों और आगामी आम चुनावों के लिए पार्टी को तैयार करने का अवसर प्राप्त हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि उपचुनावों की घोषणा होते ही पार्टी प्रत्याशियों की घोषणा कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि पार्टी सभी उपचुनावों में विजय प्राप्त करने को लेकर आश्वस्त है। मुख्यमंत्री ने कहा,
मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि काफ़ी अरसे के बाद भारतीय जनता पार्टी की बहुत महत्वपूर्ण बैठक अभी पिछले कल संपन्न हुई है, जिसमें कोर ग्रुप की बैठक हुई, विधायक दल की बैठक हुई, विधायकों के साथ जितने चुनाव लड़े हुए हैं वो उनकी बैठक हुई, प्रदेश के पदाधिकारियों की बैठक हुई, चेयरमैन वाइस चेयरमैन की बैठक हुई। सब लोगों की जो पार्टी को का संचालन करते हैं उन लोगों से मिलना हुआ है।
और सार्थक बैठक रही है और भारतीय जनता पार्टी ने अभी जो हाल ही में जो उपचुनाव होने वाले हैं इस पर भी चर्चा की है और उसके बाद 2022 का रोड मैप कैसे बनाना है उसके लिए भी कुछ बातों पर चर्चा होकर के आगे बढ़ने का निर्णय किया है। कोविड रिस्ट्रिक्शंस बहुत सारी लगी हुई हैं पूरे देश के सभी राज्यों में, जिसमें हिमाचल प्रदेश में भी अभी लगी हुई है। ऐसी सूरत में अभी तक चुनाव आयोग की ओर से कोई इस प्रकार का कम्युनिकेशन हमें प्राप्त नहीं हुआ, जब होगा तो बताएंगे।
श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि राज्य में कोरोना के मामलों में कमी आई है, जो प्रदेश के लोगों के लिए राहत का संकेत है। उन्होंने कहा कि सरकार वर्तमान स्थिति से भलीभांति अवगत है और ये सुनिश्चित कर रही है कि निर्धारित दिशा निर्देशों का कड़ाई से पालन हो तथा किसी भी स्तर पर कोई लापरवाही न बरती जाए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कोविड 19 के लिए टीकाकरण अभियान में और तेजी लाई जाएगी। देश के जाने माने सिने अभिनेता श्री अनुपम खेर ने आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से उनके सरकारी आवास ओक ओवर में भेंट की। मुख्यमंत्री ने श्री अनुपम खेर को हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा बनाई गई फिल्म पॉलिसी के बारे में चर्चा करते हुए बताया कि इस पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य हिमाचल प्रदेश को देश विदेश में फिल्मों की शूटिंग के लिए एक उपयुक्त स्थल के रूप में प्रमोट करना है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा,
ने हिमाचल की पुरानी यादों को भी हमारे साथ साझा किया और उसके साथ साथ में हिमाचल के साथ आपका नाम जुड़ा हुआ है और इसलिए इसको अलग नहीं किया जा सकता है।
जी।
आप जिस मुकाम पर पहुंचे हैं, हम हिमाचल की ओर से आपको शुभकामनाएं देते हैं। और जो हिमाचल प्रदेश में बहुत सारी संभावना है टूरिज़्म को प्रमोट करने की, फिल्म इंडस्ट्री को यहाँ पर प्रमोट करने के लिए, तो उसमें आपके कंट्रीब्यूशन की हम उम्मीद करते हैं।
श्री अनुपम खेर ने मुख्यमंत्री के साथ शिमला के साथ जुड़ी अपनी यादों को साझा किया। उन्होंने कहा कि वे प्रदेश को फिल्म शूटिंग के लिए प्रमोट करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। इस अवसर पर श्री अनुपम खेर ने कहा,
और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बस ऐसे ही काम करते रहिए। और हिमाचल के लिए मुझे कभी भी कुछ भी करना हो तो मैं ज़रूर करना चाहूँगा। हिमाचल जो है वो एब्सोल्यूट पैराडाइज है फॉर the film people और उसको एक्सप्लोर करना चाहिए और हम करेंगे, इसके मुझे पूरी उम्मीद है।
इस अवसर पर मुख्यमंत्री की धर्मपत्नी डॉक्टर साधना ठाकुर और श्री अनुपम खेर की माता श्रीमती दुलारी खेर भी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज शिमला में शरल म्यूजिक मुंबई द्वारा निर्मित म्यूजिकल एल्बम मिठियां मिठियां गल्ला का पोस्टर जारी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने गायिका प्रिया शक्तावत के प्रयासों की सराहना की। उन्होंने कहा कि इस प्रकार के प्रयास राज्य की समृद्ध संस्कृति और परंपराओं को प्रोत्साहित करने के साथ साथ आने वाली पीढ़ियों के लिए भी संजोए रखने में महत्वपूर्ण साबित होते हैं। प्रिया शक्तावत हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा से संबंध रखती है। टेलीमेडिसिन सेवाएं प्रदान करने में हिमाचल प्रदेश देश का अग्रणी राज्य है। कोविड 19 महामारी के दौरान ये सेवा लोगों के लिए वरदान साबित हो रही है। जिला चंबा के जनजातीय क्षेत्र के पांगी व भरमौर उपमंडल के सिविल अस्पताल में टेलीमेडिसिन सेंटर के माध्यम से विशेषज्ञ चिकित्सकों द्वारा स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान की जा रही है।
इन क्षेत्रों में सर्दियों में बर्फबारी के चलते आवाजाही में भारी दिक्कतों के कारण भी लोग इन क्षेत्रों से बाहर इलाज के लिए नहीं जा पाते हैं। इसलिए प्रदेश सरकार द्वारा इन क्षेत्रों में बेहतर इलाज की सुविधाएँ प्रदान करने के लिए पांगी उपमंडल में अक्टूबर 2018 तथा भरमौर उपमंडल में सितंबर 2019 में टेलीमेडिसिन सेंटर सिविल हॉस्पिटल में स्थापित किया गया। इस अवधि के दौरान पांगी उपमंडल में लगभग 2500 तथा भरमौर उपमंडल में एक बीमार लोगों का इलाज किया जा चुका है। पांगी में 48 व भरमौर में 17 मरीजों को आपातकालीन चिकित्सा सुविधाएँ उपलब्ध करवाई गई हैं।
मेरे नाम चिन्नो देवी है, मैं पांगी के रहने वाली है। मेरे को बहुत दर्द हुई थी, पानी पानी निकलता, खारिश हो रही थी। तो फिर मैं यहाँ आई, फिर दिखाया मेरे को बहुत आराम आया। दोबारा यहाँ बुलाया, आप भी आराम मिला। तो यहाँ सुविधा अच्छा हो गया। तो सारे लोग यहाँ आएँगे तो हमारे लिए तो सरकार बहुत धन्यवाद।
मैं पांगी के रहने वाला मेरे टांगों में दर्द था। यहाँ ऑनलाइन डॉक्टर को दिखाया, ठीक होया मेरे को।
में मैंने भरमौर हॉस्पिटल में अपोलो टेली मेडिसन के बारे में सुना तो मैंने वहाँ जाकर स्किन स्पेशलिस्ट से ऑनलाइन ट्रीटमेंट लिया। उन्होंने मुझे एक महीने का कोर्स दिया, जिससे मैं धीरे धीरे अच्छा महसूस कर रहा हूँ।
प्रदेश सरकार द्वारा जनजातीय क्षेत्रों में टेलीमेडिसिन के बारे में लोगों को जानकारी प्रदान करने के लिए विशेष जागरूकता शिविर आयोजित किए जाते हैं। टेलीमेडिसिन केंद्रों में कार्यरत स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं द्वारा इन केंद्रों में आने वाले मरीजों का रिकॉर्ड तैयार किया जाता है और बीमारी के बारे में जानकारी हासिल की जाती है। इसके उपरांत संबंधित रोग विशेषज्ञ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मरीज से बीमारी की जानकारी लेते हैं, उन्हें उपचार के लिए परामर्श देते हैं। डिजिटल माध्यम से लोगों को चिकित्सा सेवा प्रदान करने की सुविधा निसंदेह एक सराहनीय पहल है, जिससे दूरदराज क्षेत्रों के लोगों को भी गुणात्मक स्वास्थ्य सेवाएँ सुनिश्चित हो रही हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज दो हज़ार छह सौ बासठ लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से आठ सौ उनहत्तर लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि एक हज़ार सात सौ अठहत्तर लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक बाईस लाख छियालीस हजार चार सौ उनसठ लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से बीस लाख चवालीस हजार आठ सौ अड़तालीस सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल एक लाख निन्यानवे हजार सात सौ चालीस लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख तिरानवे हजार चार सौ तीन लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और दो हजार नौ सौ सात व्यक्ति उपचाराधीन हैं। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।